नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। लेकिन यूपीएससी स्टूडेंट की लाइफ का जो एक जब जर्नी स्टार्ट कर लेता है तो पहाड़ों का पहाड़, मुसीबतों का पहाड़ लगातार उसके ऊपर गिरता रहता है। ऐसी ही घटना यहाँ पर करोल बाग में यानी ओल्ड राजेंद्र नगर में देखने को मिली। ये संख्या तीन से ज़्यादा भी हो सकती है, जाकि जो सिमिलर वे में अगर देखा जाए न्यूज़ के माध्यम से तीन दिखाई जा रही है। स्पष्टता के आधार पर कई सारे आरोप भी लग रहे हैं, लेकिन आज जानते हैं कि जो कोचिंग फील्ड के बहुत सारे जो ऐसे धुरंधर हैं जो एक पूरा मार्केट में अपनी हर चीज़ से कहीं ना कहीं पहलुओं पर ये घोषणा करते रहते हैं कि ये इस तरह से करने से आईएएस क्वालिफाई ऐसा हो जाता है। वो जो रील है उसको आकर्षित कर कर आपके सामने रख दी जाती हैं और आप एक प्रकार से कह सकते हैं पथ प्रदर्शक होने के नाते कहीं ना कहीं अपने चरणों की या अपने घर वालों के पैसे की आहुति देना स्टार्टिंग कर लेते हैं। दोस्तों, प्रश्न ये नहीं है, अभी अभी सत्ताईस जुलाई की घटना है ये। शाम को छः साढ़े छः बजे के आसपास एक राव कोचिंग, जिसके बारे में आप यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे, उस कोचिंग में पानी भरने की वजह से बेसमेंट में देखा जाए तो यहाँ पर लगभग तीन बच्चों की जो मौत है यहाँ पर इसको दिखाई दे रहा होगा, जो कि लंबे समय से तैयारी कर रहे थे और तैयारी करने के साथ साथ प्रीलिम्स भी एक बार हुआ है। एक दो दिन पहले एक घटना में एक बच्चे का वो करंट से हो जाता है। मुद्दा ये नहीं है, तीन बच्चे मरे हैं, ये बड़ा टिपिकल टास्क है। तीन चार पाँच दिन होने के उपरांत, तीन चार दिन होने के उपरांत, चार दिन के उपरांत जो विश्व जगत के यानी यूपीएससी फील्ड के जो चुनिंदा टीचर्स हैं, ओझा सर या फिर विकास सर, इनके द्वारा अभी अपनी जो टिप्पणी है वो जारी की गई है। पहले जान लेते हैं क्या टिप्पणी है, उसके बारे में समझते हैं कि क्या होना चाहिए, ये बेचारे वो हैं। तो अभी कल सर ने एनआई को इंटरव्यू दिया है, उस इंटरव्यू में लगभग काफ़ी चर्चाएं की गई हैं, क्या कमेटी है, क्या क्रियाएं हैं। इससे पहले इन्होंने अपनी जो एडवाइजरी है वो जारी कर दी गई। तो एडवाइजरी जारी करते समय इन्होंने कुछ विशेष बातें लगभग नौ दस खंडों में बात करने का प्रयास किया। पहला यही है कि सत्ताईस जुलाई को rajendranagar में कोचिंग संस्थान बेसमेंट में त्रासदी घटना, इसके बाद परिस्थितियां बन जाती हैं टीम दृष्टि का पक्ष रखने के लिए। हमें खेद है कि हमने अपना पक्ष रखने में देरी करी और हम नहीं चाहते कि अधूरी जानकारी के बिना हम अपनी एक प्रकार से कह सकते हैं करें, पहले खंड में बताया गया। दूसरा पॉइंट है कि दुर्भाग्यपूर्ण शनिवार को ये घटना घटित हुई जिसमें तीन विद्यार्थी श्रेया यादव, तान्या सोनी और निविल डाल्विन की असमय व दर्दनाक मृत्यु हो जाती है। उनके परिजनों को हम यहाँ पर अपूर्णीय क्षति के रूप में कहीं ना कहीं हौसला प्रदान करने की कृपा करते हैं। अगला पॉइंट, इन बच्चों के परिवारों के रूप में अगर देखेंगे तो यहाँ पर डिफाइन किया गया है कि इन परिवारों के पीछे अगर देखा जाए तो यहाँ पर परिवारों के हमारा प्रत्यक्ष परिचय नहीं है, परंतु दुख की घड़ी में हम इनके साथ हैं। कुल मिला के कह सकते हैं कि ये ऐसे पैरामीटर तय किए गए हैं जो एक अपनी आधार पर तय किए। प्रश्न ये बन जाता है कि प्रश्न इससे ज़्यादा चुनौता ये बन जाता है कि जो यहाँ पर डिबेट की गई है वो अलग सेकेंडरी ऑप्शन है, लेकिन ये जो विकास सर या ओझा सर, इन सब के माध्यम से जो अपेक्षाएं की जा रही हैं इस समय बच्चे दुख की घड़ी से गुजर रहे हैं और दुख की घड़ी में अगर सभी कम्युनिटी या टीचर कम्युनिटी या कोचिंग कम्युनिटी इनके साथ नहीं होगी तो सरकार की नीतियाँ, सरकार की जो पॉलिसी है, सरकार का जो नियम है, कानून है, उनको कैसे लड़ पाएंगे। मुद्दा बेसमेंट में पानी भरने का नहीं है। ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे दिल्ली जैसे बड़े बड़े शहरों में, मेट्रोपॉलिटन शहरों में जो मेट्रो है वो अंडरग्राउंड ही चलती हैं, तो फिर तो वो भी बंद हो जाएंगे, बाजार भी बंद हो जाएंगे। वहाँ हादसा क्यों नहीं हुआ है? प्रश्न ये बन जाता है कि यहाँ बेसमेंट की स्ट्रक्चर कैसा बनता है। मामला ये है कि और बहुत सारे ऐसे जो अलग अलग सिटी, इलाहाबाद है, जयपुर है, अलग अलग बेसमेंट में कोचिंग चल रही है। बात यह है कि क्लासरूम के अलावा भी बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं, जैसे एग्जाम्पल बेस पे क्या सुरक्षा व्यवस्था के लिए एक ऐसी प्रक्रिया, कानून व्यवस्था नहीं है, प्रोटोकॉल नहीं है, लोकपाल नहीं है, जहां पर हर कोई व्यक्ति के आधार पर कोचिंग के स्टेब्लिश ढांचा हो पाए। पहला पॉइंट, क्लास लेने से पहले जब भी कोई ऐसी क्रियाएं अगर आप किसी कोचिंग में जाते हैं तो एक डेमो होनी चाहिए, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर डेमो होनी चाहिए कि हाँ ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे, यानी उनको अवेयर बताया जाए कि यहाँ पर आपदा से कैसे निपट सकते हैं और आपदा होने के समय आप किस प्रकार से किस तरह से आप गुजरेंगे, यानी वो प्रबंध होने बच्चों की जानकारी नहीं होती है। दूसरा पॉइंट, लाखों करोड़ों के रुपए की फीस लेने के उपरांत भी हम यह स्पष्ट नीति नहीं बना पाते हैं, चाहे कोचिंग फील्ड है या एक प्रकार से टैक्स के रूप में सरकारें होती हैं, तो सरकार अभी तक एक इस एरिया के लिए एक स्पष्ट नीति नहीं बना पाई है, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में आप रहते हो। ऊपर से जो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो लगातार आप देखते होंगे 700, 800, 900 बच्चे इतने लंबी लंबी क्लास में बैठकर कहीं ना कहीं पढ़ते हैं, तो अधिकतम एक क्लास की रूम की स्ट्रेंथ है, यानी कह सकते हैं कितनी होनी चाहिए, ये भी हम नीति नहीं बना पाए। साथ में विद्यार्थी हमेशा किसी कोचिंग से ये अपेक्षा करता है कि एक प्रकार से कह सकते हैं कि अगर मैं कोचिंग करूंगा तो उसके होने से मुझे लाभ मिलेंगे। अगर वो अपेक्षा पूरी नहीं होती विद्यार्थी, तो ऐसी स्थिति में उसकी फीस वापस होगी नहीं होगी, और फीस वापस होने की क्या कंडीशन होगी। इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी नीति हैं। अगर आप किसी कोचिंग में किसी टीचर का चयन करें, उस चयन करने के मानदंड आपको पता है नहीं है ना। अगर किसी टीचर का चयन करें, उस चयन करने के लिए मानदंड क्या है, यानी किसी ने प्रलम्स दिया है नहीं दिया है, वो आईएएस वाले को पढ़ा रहा है, यानी आप उस प्रतियोगी क्षेत्र से नहीं गुजरा, यानी एग्जाम्पल बेस पे शिक्षक का चयन कैसे किया जाए या उसका मानदेय कितना रखा जाए या न्यूनतम एक प्रकार से कह सकते हैं आधार क्या हो, यानी एक प्रकार से कह सकते हैं एक डाउट नहीं है, ये बहुत सारे डाउट है। इवन इसके अलावा अगर देखा जाए तो अगर आप इनके अलावा भी देखें तो रेंट की समस्या है, यानी अगर आप देखेंगे आसपास के एरियो में तो वहाँ रेंट की समस्या, तो अधिकतम रेंट कितना होना चाहिए, कुल मिला के रेंट की अधिकतम सीमा कितनी होनी चाहिए, या विद्यार्थी को ऐसा कोई लोकपाल नहीं है, ऐसी कोई संस्था नहीं है जहां पर विद्यार्थी अपनी कोचिंग की इंडस्ट्री को लेते हुए या तैयारी करते समय होने शिकायतों को वहां पर जाकर दर्ज करा सकता है। यानी एक प्रकार से जो बहुत सारी मोटी मोटी कोचिंग हैं, बड़ी बड़ी कोचिंग है, विज्ञापन पर यानी कह सकते हैं जो एडवर्टाइजमेंट है इस पर बहुत मोटा पैसा खर्च करती हैं। मोटा पैसा खर्च करने के बाद इसकी क्या सीमा है, यानी आप कितना पैसा खर्च कर सकते हैं, वो पैसे का आधार क्या है, यानी एग्जाम्पल बेस पे कह सकते हैं कि एक विद्यार्थी के जीवन में जब तैयारी करना स्टार्टिंग कर लेता है इन शहरों में आकर, तो एक समस्या नहीं है। सिर्फ ये जैसे जैसे समस्याएं आती जाती हैं वैसी वैसी चीज़ें फेस होना स्टार्टिंग हो जाती हैं। तो मुद्दा ये है कि सरकार वो नीति बनाए।
कोचिंग हब कहाँ रखे जाएं, स्थान कहाँ रखा जाए, कैसे रखा जाए, अधिकतम सीमा कितना हो, टीचर कैसे हो, फीस कितनी हो, रेंट कितना हो, खुला माहौल कैसा हो, एनर्जी कैसी होनी चाहिए, यानी कुल मिला के कैसा कहा जाए। बीमा एग्जाम, अगर आप कोई मोटरसाइकिल भी ले, लेके आते हैं तो उसका एक बीमा इंश्योरेंस होता है, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार। क्या एक विद्यार्थी की जो मौत की जो कीमत है इतनी सस्ती होगी, इसको एक बीमा नहीं करा सकते? यानी कुल मिला के आप कोचिंग इंडस्ट्री में जा रहे हो, ढाई लाख, तीन लाख, चार लाख रुपये जमा करने के बाद भी वो कोचिंग आपको इतनी प्रायोरिटी के साथ ये नहीं कह सकता प्राथमिकता के आधार पर कि हाँ आपको ये सुविधाएं इस आधार पर मिलेंगे, अगर इस पर हम फुलफिल नहीं करते हैं तो आप इस तरीके से आप हमसे सब चीज़ें वापस ले सकते हैं। मुद्दा बहुत सारे हैं, आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। तीन दिन पहले सत्ताईस तारीख के सामने सामने लगातार जो एस्पिरेंट हैं यूपीएससी की इस दुनिया से जा चुके हैं, संख्या ज़्यादा भी हो सकती है, ये आंकड़े मुझे लगता है कि बाकी आप सब जानते हैं, समाज है, बाजार है, सारी गतिविधि यहाँ पर देखने को मिलती हैं। लेकिन दोस्तों इन दोनों लोगों ने बहुत सारे अपने अपने विचार रखे हैं। अवध सर ने देरी करी, कैसे देरी करी, क्या होगा इसके बारे में तो बहुत सारे आंकड़े हैं, लेकिन अभी सरकार की क्या नीतियां हैं, अभी एलजी साहब इस मैटर को देख रहे हैं जैसा कि सर ने बताया है, और इसमें कमेटी बनाई गई, उसमें स्टूडेंट्स भी हैं, उसमें कोचिंग्स के लीडर्स वगैरह भी हैं कुछ, और साथ में जो दिल्ली के कैबिनेट सेक्रेटरी वगैरह उसमें भी लोग शामिल हैं। कुल मिला के कह सकते हैं कुछ ऐसी गतिविधि देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। लेकिन ये दुर्भाग्य का विषय है, जिस देश में सेवा करने के लिए भाव से विद्यार्थी तैयारी करते हैं उस भाव से उन मौतों का कहीं ना कहीं अड्डा बना हुआ है। यानी ऐसी जगह जहाँ जहाँ पर आठ बाई आठ के कमरे में आठ लोग रह रहे हो, सोचो बड़ा दुर्भाग्य का विषय बन पाएगा। तो जगह क्या है, ये क्या है, आपकी क्या राय है, यानी क्या कोचिंग सेंटर को किसी ऐसे एरिया में शिफ्ट किया जाए, कोचिंग सेंटर के लिए कुछ नियम बनाए जाए, एक विद्यार्थियों के लिए लोकपाल लाया जाए, साथ में टीचर किस आधार पर रखे जा सकते हैं, इसका आधार क्या है। जैसे आप अगर प्राइमरी स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पर टीचर की एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, जिसको टेट कह सकते हैं, सी टेट कहते हैं, सुपर टेट कहते हैं, उसके बीएड कहते हैं, जब जाके वो टीचर बनता है। एक, एक क्लास नंबर पाँचवीं तक पढ़ाने वाले बच्चे को, टीचर को भी ये गुजरना पड़ता है। लेकिन जो यूपीएससी का जो टीचर पढ़ा रहा है उसकी क्या एलिजिबिलिटीज होनी चाहिए, ऐसा कोई आधार ही नहीं है। विद्यार्थी अपनी शिकायत कहाँ जाके दर्ज कर सकता है, इसकी कोई आधार ही नहीं है। वो किस आधार पर पढ़ेगा, कहाँ रहेगा, कैसे रहेगा, रेंट कितना देगा, कितना आधार पर रहेगा, हर चीज़ का एक प्रोटोकॉल है, नहीं है। आप क्या चाहते हैं एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपको कैसे लगा सेशन, एक बार नेक्स्ट सेशन में हम लोग बात करेंगे। लेकिन अभी हालात जो हैं लगातार कहीं ना कहीं विद्यार्थियों के हित में नहीं है। सरकार को मुझे लगता है कि जल्दी से एक्शन लेना चाहिए। इसमें शिक्षा एक समवर्ती सूची का पार्ट है, मुझे लगता है कि इसको कहीं ना कहीं इंटर केंद्र को भी हस्तक्षेप करना चाहिए। इस समय इसमें देरी ना की जाए, क्योंकि विद्यार्थियों का लगातार इसमें मेंस भी फंसा हुआ है और सबसे क्रूशियल टाइम चल रहा है। जब आप पच्चीस की तैयारी कर रहे हो तो ये सबसे बेस्ट टाइमिंग होता है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर का, जिसमें आप अपने आप को निखार सकते हैं। तो इस टाइमिंग में अगर बच्चा रोड पर बैठकर अपनी मांगों को पूरा मांगता रहेगा तो देश की नीतियां कहीं ना कहीं एक तरफ आप समझ रहे होंगे कहाँ जा रही होंगे। नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। लव you love you. यदि आप चाहते हैं किसी सेशन के साथ जुड़ना हमारे साथ तो आप जाइएगा लर्निंग एप्लीकेशन पर, किसी बैच में जुड़ सकते हैं। अभी आज इकतीस तारीख है, यहाँ पर बिग डिस्काउंट आपको मिल रहा है। All the best.